रेलवे सुरक्षा और बेहतर सेवा जैसी तमाम चुनौतियों से निपटने के लिए विदेशी तकनीकों की मदद लेने जा रही है। इसके लिए आरडीएसओ ग्लोबल टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस कर रहा है। इस मौके पर रेल मंत्री ने कहा कि रेलवे बोर्ड के सदस्य नई तकनीकों के बारे में जून महीने तक ठोस खाका तैयार करें, जो सस्ती और टिकाऊ तकनीक हो।
Best known technologies, how to integrate them. We'll have to decide about how to move forward. Not that by June end we'll be able to get all technologies, but a process of moving on. That decision we can take, how we should move forward.
Rail मंत्री सुरेश प्रभु का दावा है कि अगले एक दशक में भारतीय रेल भारी निवेश करने जा रही है। इसमें सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए रेलवे लंबी और छोटी अवधि की रणनीति पर जोर दे रही है। रेल मंत्रालय का कहना है कि सुरक्षा और क्षमता विस्तार जैसे मसलों पर नई तकनीकें मददगार साबित होंगी।
The technology should be fit and forget type. Once you have fitted, whatever is the life you have prescribed, till that time it should not need any attention.
सम्मेलन में 20 देशों के चौसठ रेलवे विशेषज्ञ और रेल कंपनियां हिस्सा ले रही हैं। Arvind Kumar Singh, RajYA Sabha TV.
Thank you so very much, sir, for in fact uh, wide.